सबसे पहले मैं आए हुए यहाँ पर सभी वरिष्ठ पत्रकार बंधुओं का बहुत बहुत आभार एवं धन्यवाद प्रकट करूँगा एवं उपस्थित हमारे आदरणीय गुरुजी श्री चांसलर साहब श्री सुकेश यादव जी एवं डायरेक्टर डॉक्टर गौरव यादव जी। इन्हीं के अथक आशीर्वाद से, अथक प्रयासों से, इन्हीं के डिसिप्लिन से एवं शिक्षा नीतियों, विश्वविद्यालय की शिक्षा नीतियों से आज मैं इस प्लेटफॉर्म पर पहुँचा हूँ। तो आज मुझे एवं मेरे विश्वविद्यालय के सभी वरिष्ठ पदाधिकारियों को एवं मेरे परिवारजनों को बहुत खुशी का दिन है, बहुत खुशी का माहौल है। तो इस शुभ अवसर पर मैं सभी सभी को मैं बहुत बहुत धन्यवाद एवं शुक्रिया करना चाहूँगा कि इस यूनिवर्सिटी में मैं एडमिशन लिया था अपना एक सपने को लेके, वो मेरा सपना इस यूनिवर्सिटी के ज़रिए मेरा सपना पूरा हुआ। मैं बहुत बहुत शुक्रिया एवं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा यहाँ के सभी प्रोफेसर एवं असिस्टेंट प्रोफेसर साहब को।
जी सर किस तरह का स्टूडेंट था और क्या क्या?
ये आज बहुत खुशी की बात है कि ये जो यूनिवर्सिटी है, जैसा माहौल यहाँ पे जिसमें सबसे ज़्यादा सहयोग रहा है तो चांसलर साहब का रहा है, आदरणीय सुकेश यादव जी का। और उसी के फलस्वरूप हमारे बहुत से बच्चे कई देशों में जो है नौकरी कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं, बड़े अच्छे पैकेज पे हैं। तो उन्हीं उसी क्रम में ये एक विद्यार्थी है यहाँ का जो मैकेनिकल इंजीनियरिंग का छात्र है बीटेक का, यहीं हमारे हॉस्टल में कैंपस में रह के पढ़ा है। और अभी इसका चयन जो दुबई की एक बड़ी कंपनी में हुआ है, एक फूड प्रोसेसिंग कंपनी है, उसमें इसका चयन हुआ है। तो अगर मैं इसको इंडियन रुपीस के अकॉर्डिंग कन्वर्ट करके आपको बताऊँ तो लगभग साढ़े बारह लाख रुपए एनुअल पैकेज इस स्टूडेंट का है। और ये बड़े खुशी की और बहुत गर्व की बात है। ये हमारे इसी शिकोहाबाद के क्षेत्र का जो है सिरसागंज लगा हुआ है उसका, वहाँ का रहने वाला है। और इसके पिताजी भी साथ में आए हुए हैं। तो ये बड़े हर्ष की बात है विश्वविद्यालय के लिए और साथ ही साथ ये बड़े गौरव की बात भी है।